नईश्कार आदाव सस्रिया कॉल नौलिज मत्रा के एक और अमेजिंग एपिसोड में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ सोना हर किसी को पसंद होता है कुछ लोगों को गोल्ड वाला सोना ज़ाद अच्छा लगता है तो कुछ लोगों को नीम वाला सोना अच्छा लगता है और अगर आपको लगता है कि आप सबसे ज़ादा सो सकते है तो मेरे हिसाब से शायर आप गलत है क्योंकि हमारी दुनिया में एक देश ऐसा है जहां कि लोग नीम के मामले में रामायन के कुमकरण की बराबरी करने का प्रयास कर रहे है अब क्या है पूरा मामला आएज जानके है हमारी फैक नमबर वन में आपने कुमकरण के बारे में तो सुनाई होगा अरे रामायन का कुमकरण जो एक बार सोता था तो छे मेने तक नहीं जाकता था लेकिन क्या आज की युक में भी कभी ऐसे इंसान की बारे में सुना है जिहाँ कजाकिस्तान में एक पुरा गाव ही ऐसा है जहाँ कि लोग एक बार सो जाते हैं तो कई मेनों तक नहीं जाकते है दरसल कजाकिस्तान का एक गाव कलाची है जहां लोग अजीब बीमारी से क्रसित है यहां लोग एक बार जो सोजाते हैं तो कई दिन या कई मेनों तक नहीं उठते इस गाव में इस तरह सोने का पहला मामला 2010 में सामने आया था और तब से वेग्यानिक और शोट करता इस पर शोट कर रहे हैं हाला कि कुछ वेग्यानिकों का कहना है कि इस गाव के लोग एक अजीब बीमारी से क्रसित हैं और इसी कारण ऐसा हो रहा है लेकिन अभी तक इस बीमारी के बारे में पता नहीं लगा पाए है इसके लावा कुछ डॉक्टर्स का मानना है कि ऐसा यहां की दूशित पानी की वज़े से होता है वही कुछ लोगों द्वारा यह भी कहा गया है कि यहां पर यूरैनियम की काफी जहरीली गैस निकल दी है जिसके कारण यहां की लोग सोते रहते हैं यूरैनियम की जहरेली गैस की वजह से इसकाव का पानी भी काफी तुशित हो गया है वैग्यानिकों ने अपनी स्टडी में पाया कि यहां की पानी में कार्बन मुनाउकसाइड गैस है जिसकी वजह से यहां की लोग महीने तक सोते रहते हैं इस बीमारी की सबसे ज़्यादा चौकाने वाली बात तो यह है कि ऐसी बीमारी से ग्रसित लोगों को इस बात का ऐसास ही नहीं होता कि वो कब और कह सुग है इस बीमारी से ग्रसित लोग घर में हूँ या घर से बाहर सरक पर गार्डन में या बाजार कहीं भी अचानक सुझाते हैं इस काव में करीब 600 लोग रहते हैं जिसमें से करीब 14 प्रतिशित लोग इस बीमारी से पेड़ हैं इस बीमारी की वजह से इस काव को स्लीपी हॉलो नाम से भी चाना चाता है